हाल ही में जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन उर्फ Lalan Singh और बिहार सरकार के भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी की तीखी बहस की खबर सामने आई थी, जो कि पूरे बिहार में एक चर्चा का विषय बना हुआ था। लेकिन अब ये खबर दिल्ली तक पहुंच गई। आखिर दिल्ली तक ये खबर कैसे पहुंची? आपको बता दें, जीतन राम मांझी की Amit Shah से मुलाकात हुई है, यानी कि हम के संरक्षण जीतन राम मांझी की Amit Shah से मुलाकात हुई और उन्होंने ये सारे प्रकरण की जानकारी Amit Shah को दी है। इस पर Amit Shah का क्या रिएक्शन हुआ है जानते हैं वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा से। सर, जीतन राम मांझी की मुलाकात हुई थी Amit Shah से, सारे मुद्दों पर बातचीत हुई। हालांकि उन सब मुद्दों से एक जो मुद्दा सामने आ रहा है ये है कि जिस तरीके से बीते दिनों जो चर्चा का विषय बना हुआ अशोक चौधरी और Lalan Singh की लड़ाई, उस पर Amit Shah का क्या रिएक्शन आया?
देखिए, जब Amit Shah बीजेपी के चाणक्य कहे जाते हैं, गृह मंत्री हैं, और उन्हीं पर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सारे घटक दल को कैसे सेटिस्फाइड करना है, कितनी कितनी सीटें देनी है, और ख़ास तौर पर बिहार पर उनकी पैनी नज़र है। चूँकि बिहार में 39 सीट बीजेपी या एनडीए गठबंधन ने जीता था 2019 के लोकसभा चुनाव में। हालांकि तब नीतीश कुमार साथ थे और अब नीतीश कुमार अलग हैं, तो ये चैलेंज और ज़्यादा है चूँकि नीतीश कुमार को उनको एक राजनीतिक हैसियत दिखानी है, ऐसा Amit Shah या बीजेपी या एनडीए के लोग चाहते हैं। तो जीतन राम मांझी की जब मुलाकात हुई थी कल, उस दौरान बिहार के बारे में, बिहार की सियासत के बारे में चर्चा हो रही थी। उसी चर्चा के दौरान नीतीश नीतीश कुमार के बारे में पत्रकारों ने सवाल पूछा जब जीतन राम मांझी से, तब उन्होंने बताया कि उसी चर्चा के दौरान मांझी ने Lalan Singh और अशोक चौधरी के बीच में जो 25 सितंबर को सीएम आवास पर जो बैठक हुई थी, उसके बाद निकलने के दौरान जो तीखी बहस हुई थी, तू तू मैं मैं हुई थी बरबीघा और जमुई जाने को लेकर, उस प्रकरण से उन्होंने अवगत कराया, एक एक बातें सिलसिलेवार तरीके से बताई। बताने का मकसद ये था कि किस तरीके से जो आईएनडीआई अलायंस है, जिसको बीजेपी वाले या एनडीए वाले घमंडिया अलायंस बोलते हैं, गठबंधन बोलते हैं, उसमें क्या चीज़ें चल रही है, इसके बारे में मोटिव था मांझी को Amit Shah के बारे में बताने, Amit Shah के बताने के पीछे। तो उन्होंने बताया। इस बात पर Amit Shah पहले बारीकी से सुने और उन्होंने बोला कि हाँ, मुझे भी इस बात की सूचना मिली थी, लेकिन इतने विस्तार से नहीं मिली थी, आपने बताया। और उस पर उनको ठहाके मार कर के वो हंसने लगे कि चलो हमारे विरोधी में खटपट तो चल रहा है, मतलब कुछ भी। और जाहिर तौर पर जब जिससे दुश्मनी हो राजनीतिक रूप से, जिससे लड़ाई चल रही है और उसी घर में आग लगी हो, तो सामने वाला बहुत खुश होता है। तो वही रिएक्शन था कि चलो अच्छी बात है कि वो लोग आपस में ही लड़ रहे हैं, इस बात का फ़ायदा हम लोग को मिलेगा। और ये भी कहा उन्होंने कि आने वाले दिनों में ये अलायंस बिखरने वाला है और सब लोग अलग-अलग चुनाव लड़ने वाले हैं। तो यही रिएक्शन था Amit Shah के कि जोरदार तरीके से वो हंसे और फिर उन्होंने बोला कि देखिए आगे आगे क्या होता है, आने वाले दिनों में सब अकेले अकेले ही चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा जीतन राम मांझी का जो बयान था वो सीट शेयरिंग पर उन्होंने कहा कि मेरी बात बहुत हद तक नहीं हुई, बस इतनी ही बात हुई कि मैंने चूँकि लास्ट टाइम जो मुलाकात हुई तो उसमें ही सीट शेयरिंग पर मैंने बोल दिया था जीतन राम मांझी के मुताबिक कि आप लोग मेरी जो राजनीतिक हैसियत है, औकात है, उस मुताबिक कितना आंकते हैं, जितना आंकते हैं, जो भी सीट दीजिएगा हम उसी को एक्सेप्ट करेंगे और उस पर तो जीतेंगे ही, बाकी 40 सीट जो बिहार में है उस पर भी जीतने का, अपने अलाई को जिताने का प्रयास करेंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि आने वाले दिनों में दशहरा के बाद प्रधानमंत्री मोदी और Amit Shah आने वाले हैं, उस बीच में उस दौरान सारी बातें सीट शेयरिंग का जो भी घटक दलों को जितनी सीटें देनी है उस पर बातचीत हो रही है। हालांकि पत्रकारों ने सवाल पूछा तो उन्होंने ये कहा कि कोई निश्चित तारीख नहीं बताई गई है कि कब होगी, लेकिन हो सकता है कि उनके जहन में कोई डेट हो कि उसी डेट को बात कर लें, इसीलिए वन टू वन वो मिल भी रहे हैं। तो ये तमाम बातें हम चाहेंगे कि एडिटर सबसे पहले मांझी का वो बयान सुना दे जिसमें सीट शेयरिंग से लेकर और जो ये Lalan Singh और Ashok Chaudhary के प्रकरण के बारे में मांझी ने बताया है वो है।
जी, तो देखिए, हम चाहेंगे कि एडिटर से वो वीडियो को दिखाया जाए जिस तरीके से जो जीतन राम मांझी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि क्या कुछ Amit Shah से बातें हुई, सीट शेयरिंग को लेकर के बातचीत हुई है और जो ये जो पूरा प्रकरण जो बिहार में एक चर्चा का विषय बना हुआ है Lalan Singh और Ashok Chaudhary को लेकर के क्या कुछ जीतन राम मांझी कहते हुए नजर आ रहे थे।
और फिर हम साफ कह दिया कि बहुत लोग टिकट पिकट की बात करते हैं, तो शुरू में ही हम आपसे बात कर दिया था कि आप हमारी औकात को क्या तौलते हैं, इसके आधार पर आप हमको जो भी सीट देंगे हम वो सीट स्वीकार करेंगे और कोशिश करेंगे कि अपना सीट के साथ साथ अन्य सीट यानी चालीसों सीट बिहार का प्रधानमंत्री के झोली में हम लोग डालें, इसका हमारा प्रयास है। तो इसलिए हम सीट की बात आपसे करने नहीं आए हैं। तो उस पर भी उन्होंने कहा कि जो दशहरा के बाद हम लोग बिहार में स्टेशन करेंगे, बात करेंगे, सारी बात उस समय हम लोग कर लेंगे। यही बात है।
दशहरा के बाद कोई निश्चित तारीख भी उन्होंने
नहीं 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 नहीं, कोई समय नहीं।
पच्चीस अक्टूबर या कोई अक्टूबर के लास्ट में, ऐसा नहीं?
दशहरा के बाद में उन्होंने कहा हमसे, ऐसे हो सकता है मन में उनका कोई डेट रहा हो, लेकिन हमसे जो बात हुई वो हुआ कि दशहरा के बाद हम लोग बिहार में जुटेंगे।
हम्म। एक सवाल सर इम्पोर्टेंट है, नीतीश कुमार को लेकर के उन्होंने क्या कहा, कुछ बात हुई नीतीश कुमार की, फिर
चूँकि लगातार
हाँ, नीति हम हमने हमने ठीक ही कहा, हम तो इस बात को नहीं कहना चाहते थे, लेकिन हमने उनको कहा कि एक तरफ डंका बजाई जा रही है, बज रही है नरेंद्र भाई मोदी जी की, जो चार काम गिनाया उससे न हिंदुस्तान में बल्कि समूचे संसार में, और दूसरे तरफ घमंडिया पार्टी के लोग आपसे में लड़ रहे हैं।
एनडीए में वापसी की बात या कुछ और चर्चा?
अभी चार दिन पहले Lalan Singh और Ashok Chaudhary की लड़ाई बहुत माने रख रही है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सामने लड़ाई शुरू हुई और लड़ाई शांत करने के बजाय नीतीश कुमार बाहर निकल गए, चले गए, नहीं कुछ बोले। इस पर उन्होंने बड़ी हंसी की कि हाँ ये मालूम हुआ है कि इस तरह के है। तो हम कहा कि इससे साबित होता है कि घमंडिया गठबंधन अब रहा नहीं, सब अपने अपने धुन पर हैं और चुनाव में सब एक साथ नहीं लड़ करके अलग अलग लड़ेंगे और हमारा एनडीए सशक्त रूप में अपने साथ लड़ करके आगे सबसे बढ़ करके आवेगी।
सर, आपने पहले भी कहा है कि जब आप एनडीए में आए तो नीतीश कुमार की भी वापसी संभव है, अगर आते हैं तो स्वागत करेंगे। इस पर कुछ बात हुई Amit Shah जी से?
नहीं, इस पर कोई बात नहीं हम लोग की।
बहरहाल आप देख रहे थे ivtv, मनीषा, धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।